नमश्कार दोस्तों निर्मला सीतारामन जी ने 2024 का बजट प्रेजट किया है इस पर रिल स्टेट और परसनल फिनेंस पर बात करने के लिए काफी कुछ है रिल स्टेट पर इसका इंपक्ट कैसा रहेगा आपके जेब पर ये कितना और सहूलियत देगा एक्सपेंस करने के लिए रिल स्टेट पर्चेस करने के लिए इस पर डिटेल पर डिस्किशन करेंगे जैसा कि आप जानते हैं कि मैं रिल स्टेट के ऐसे ही एजुकेटिव वीडियो और प्रजेक्ट के अनबायस रिव्यूज लाता रहता हूं तो ऐसे वीडियो को मिस्त ना पॉइंट्स ऐसे बताये थे जो की हाइलाइट रहे हैं इनके स्पीच के अगर आप मुझे ट्विटर पर फॉलो नहीं करते हैं तो प्लीज फॉलो कीजिए उन पॉइंट्स को मैं करेंगे और रिल स्टेट और स्टॉक को कैसे मिक्स करना चाहती है इस पर भी डिटेल में डिस्क्रिशन करेंगे तो समराइज कर देता हूं मैं सबसे पहले अर्बन हाउसिंग के लिए अडिशनल दस लाक करोड रुपए इन फ्लो करने का गवर्मिट ने कमिट दिया है सेंट करीबन एक करोड लोग इससे इंपक्टेड होंगे जो यहां के अर्बन पूर्स हैं उनको और्गनाइजड वे में घर ओफर किया जाएगा तो अगर आप इस कटेगरी में आते हैं लोवर क्लास या घर भी रिखा के आसपास तो इससे आपको डायरेक्ट बेनफिट मिलेग सेकेंड चीज़ गौर्मेंट को सीज़ बनाने के लिए कहा है तरद रेफलेट रेंटल मार्केट ऑफ अफ हाउजिंग रेंटल मारकेट तो इस पर इंपक्ट पड़ेगा हाउजिंग मार्केट को रेगुलेट करने की बात कहे हैं जो रिंटल्स हैं इंडिया में अल्रोडी कॉंप्रोमाइज हैं दो परसें तीन परसेंट के आसपास की हम रिंटली सुनते हैं अगर कोई ऐसी पॉलिसी बनाई जा रही है तो इससे रिंटल्स जरूर शूट अप हों यही सरकार भी चाहती है नेक्स्ट स्टेट्स को इंकरेज किया जाएगा कि वह स्टाम ड्यूटी को कम करें स्पेशली वुमेंस के लिए तो हो सकता है सेंटल गवर्मेंट कुछ इंसेंटिफ्स प्रवाइड करें स्टेट गवर्मेंट को जो भी कम करने की इक्षा रखना करते हैं अब स्टेट्स गवर्मेंट पर है क्योंकि लैंड इस स्टेट्स मैटर राइट अब वह कितना कम करते हैं नहीं करते हैं इट वैरीज फॉम स्टेट फू स्टेट राइट यह आगया वाला टाइम बताएगा चुल लॉंग टर्म कैपिटल गेन है उसको उन्होंने 10% से 12.5% कर दिया राइट 10% तु 12.5% का आइक किया है और शॉर्ट टम कैपिटल गेन को 15% से 20% पर कर दिया है तो जो भी एकुटी के इंवेस्टर से हैं उन्हों कहीं न कहीं उनको डारेक्ट हिट लगा है यहां पर रिल स्टेट को भी इंपेक्ट किया है इन्होंने क्यो वो अब फ्लैट 12.5% के रेट पर लगेगा इससे रियल स्टेट को भी बहुत बड़ा हिट मिला है जो सिकेंड थर्ड फॉर्थ हाउस ओन करते थे इंवेस्टमेंट के लिए ओन करते थे पैसा स्टॉक मार्केट से इकविटी से बॉंड से डेट से कहीं से कमाया और बहतर टैक्सेशन के लिए रियल स्टेट में इन्वेस्ट करते थे उनको कहीं ने कहीं अब इसका फायदा नहीं मिलेगा तो जो भी घर 2001 के बाद रजिस्टर हुए है जानी की जिनकी रजिस्टरी हुई है उन पर यह एप्लिकेबल होगा अगर आपके दादा जी ने पापा जी ने इससे पहले कोई घर लिया हुआ है या आप फिर भी इंडेक्सेशन बेनफिट ले सकते हैं यहां पर जरूर रिलेक्सेशन है इसे हिट है और मैं प्राक्टिकल एक्जामपल दोंगा कई लोग एक्षिल शीट से इसको समझाने की कुशिश करेंगे आगे अनुवाले टाइम में यूट्यूब पर आप देखेंगे कि प्रोपर्टी में अभी भी आपको कमी टैक्स देना पड़ेगा ड्यू तो दिस 12. 5.5% of lower tax for on property gains right but ऐसा नहीं है reason क्या है first किजे कि आपने 2005 में एक land purchase किया था जिस पर कि आपको दस लाकी टूटल कॉस्ट आई थी और बीस साल रखने के बाद 2025 में आप उसे एक करोड का सेल कर रहे हैं तो तो housing की cost plus indexation benefit जो भी आपका inflation है उसके साथ अगर मैं मान लों कि उसका उसकी value सतर लाक रुपए के आसपास government पानती है जो कि उधर के आसपास का circle rate भी इतना जरूर हो गया होगा इसे केस में क्या होता था कि जो वाइट की डील सोती थी वह साथ सतर या 75 लाक में हो जाती थी और जो एडिशनी छोटा पैसा है कैश का वह कैश कंपोनेंट में दे दिया जाता था तो government को बताया जाता था कि यहां पर property gain पर हमारा कोई gain ही नहीं है तो टेक्स कहां से दें तो इस तरीके से जो मिडिल क्लास है इवन हायर मिडिल क्लास है वो भी property gain के tax से बचता आया है बट आगे आने वाले टाइम में यह नहीं बच पाएंगे तो अगर आप प्रॉपर्टी ट्रेडिंग के प्रॉस्पेक्टिव से ले रहे हैं तो आई थिंक आपको थोड़ा सा सोचना चाहिए क्योंकि अगर आपने एक आप रहा कि अगर ऑगर को कुछ हो जाता था तो जाते हैं तो आप अगर आपट करना चाहते हैं तो क्योंकि जैसा कि मैंने आपको बताया कि वहां पर भी लॉंग टरम बढ़ा दिया है 2.5 परसेंट से तो वहां भी कोई रिलाक्सेशन नहीं है ऐस सच तो स्टिल रेंटल मार्केट रेगुलेट होने की बात दें चल रही है यहां पर आपको को इंडेक्सेशन बेनेफिट नहीं मिल रही है तो आपको जल्दी से जल्दी इन्वेस्ट कर लेना चाहिए अगर आप अपने लिए घर ओन नहीं करते हैं तो इस हाई टाइम और बहुत ज्यादा स्टॉप में अपने आपको इन्वेस्टेड रखने की ज़रुत नहीं है यही कहा था कि कार्स की बिक्री कम हो रही है क्योंकि लोग बोला उबर ज्यादा प्रिफर कर रहे हैं पुलिश है और इस तरीके की एनालेसिस भी आई शुड से बहुत दुख के साथ करन कहना पड़ रहा है कि ऐसी एनालेसिस फूलिश ही होती है पर स्टिल कैपिटल कर लिया है अपने due diligence के साथ प्रॉपर एनालेसिस के साथ तो एक अच्छा रिटर्न अभी भी बनाया जा सकता है जैसे कि हमेशा बनाया जाता रहा है गोर्मेंट ने यह पॉलेसी लाई क्यों इस पर बात कर लेते हैं रिल स्टेट बहुत कंट्रिबूट करता है अगर इसक 30 पट्सेंसे ज्यादा का है तो गौर्मेंट चाहती है जो रियल स्टेट में cash के transactions हूँ वो कम से कम हो तो इंडेक्स्ट बैइफिट को हटा करके taxation को लोह करके अब हित करने की कोशिश की गई है कि जो भी r眼 सेट के कि 90 lakhs रुपीज में cash transaction करें सामने वाला कोई tech इतना cash दे भी नहीं सकता और अगर आप इतना cash लेते भी हैं तो उसे adjust कहां पर करेंगे तो यह सिर्फ यही एक positive चीज है कि real estate transaction से cash हटाने की कोशिश की गई है क्या यह fruitful होगा नहीं होगा क्या लोग बहुत ज़्यादा cash transactions करते रहेंगे यह आगे आने वाला time ही बताएगा बट्यस cash transactions अब मुझे ऐसा लग रहा है कि real estate से तककरीबन खतम ही हो जाएंगे इससे direct benefit मिलेगा जो clean काम करते हैं builders क्योंकि जहां पर cash और नहीं लेते हैं तो ऐसी ट्रांजिक्शन सब रीसेल में ना हो करके लोग फिर बेचना भी अपने नहीं चाहेंगे क्योंकि उन्हें tax देना पड़ेगा तो रीसेल मार्केट जो है हमारा housing का उस पर impact पड़ेगा लोग बिल्डर वाली unit ज्यादा खरे देंगे यह direct benefit है builders को तो ऐसे लोग जो इस industry में काम करते हैं उनको भी direct benefit है अब जो new tax regime की बात कर लेते हैं new tax regime में जो benefits दी है उन्होंने standard deduction को 50,000 से 75,000 रुपीज कर दिया है और tax regime में भी changes किये हैं अगर मैं tax regime के changes को read out करूं 0-3 lakhs की income पर निल 3-7 lakhs की income पर 5% 7-10 lakhs पर 10% और 12-15 lakhs पर 20% और 15 lakhs से उपर 30% तो government अब कर क्या रही है कि जो new tax regime है उसमें additional benefit उसको और lucrative बनाते जा रही है new tax regime मैंने अपनी elite members के discussion में भी कहा था कि यह discourage करता है saving और housing purchase क्योंकि यहां पर आपको hra नहीं मिलता यहां पर आपको 24b का benefit नहीं मिलता है जो की housing को boost करता है अगर आप husband and wife दोनों कमा रहे हैं दोनों tax दे रहे हैं 30% के tax lab में हैं चार लाक रुपए 24b के तहट आप टैक्स बचा सकते हैं गेंस आपने कम दिखा सकते हैं जो की effective आपको 66.6 लाक्स रुपीज पर पर संट जो की तकरिबना आप इसका डबल कर लें तो 1.33 लाक्स रुपीज पर येर बसता था जो की बहुत significant amount है real estate purchase करने के लिए पुश देता है new tax regime consumption को पुश देता है new tax regime ये चाहता है कि जो भी salary class है वो अपने जेब से पैसा निकाले रिटारल्स पर ना खर्च करें अब तो sips और equities भी ना करें सिर्फ पैसा खर्च करता जाए market में पैसा घुमाता जाए जिससे की हर एक transaction पर गौर्मेंट जेश्टी वगरा लगा पाए तो आने आगे आने वाले टाइम में I'm sure कि old tax regime भी हटा दिया जाएगा हो सकता है अगले financial year में या उसके अगले financial year में for sure हटा दिया जाएगा गौर्मेंट लाश्ट तक वेट नहीं करेगी इसको हटाने के लिए middle of the term में ही हटा जाएगी क्योंकि जनता भूलती भी है old tax regime आपको real estate purchase के लिए इन्वेश्मेंट के लिए securities के लिए आपके रिटारल के corpus बिल्ड करने के लिए बहुत सहायक था अब नहीं चाहती गौर्मेंट 24 भी आपके पास इस financial year का मौका है या हद मार लिजे तो अगला और financial यह है तो अगर आप कहीं पांच लाग रुपए के आसपास बचाना चाहते हैं इन सारी चीजों से एटी सी में भी आप कुछ कुछी से क्लेम कर सकते हैं और अगर आप अभी भी rented house में रह रह रहे हैं तो इस हाई टाइम तो लिक्विडेट यूर इक्विटी एंड इंवेस्ट इन रिल स्टेट तो यह था रिल स्टेट पर इंपक्ट अगर मैं फॉरिंड कॉर्पेट टैक्स की बात करो तो इन्हों अपना प्रॉफिट बुक किया और साइड निकल गये कुछ ऐसा डेवलप्मेंट दिखा नहीं बट यहां पर अब यह जो कम किया है हो सकता है कि एवडिया जो फॉरण डिरेक्ट इंवेस्टमेंट्स हैं उनको बूस्ट मिले जो बाहर की कंपरीज हैं और भी जादा यहां भी बूस्ट मिलेगा अगर आप स्टार्ट इको सिस्टम में एजन इंप्लॉई हैं तो आपको डायरेक्ट बेनफिट मिलेगा इसका पैसा बचेगा बनेगा एजन बेनफिट आपको जरो ट्रांसफर होगा तो अगर मैं पसनल फिनैंस से इसको कंक्लूड करूं तो न्यू सब्सक्राइब करूं तो गोर्मेंट ने जो इंडेक्सेशन बेनफिट हटाई है तो वी पार्ट के ट्रांजिशन को कैश ट्रांजिक्शन को वह और कम करना चाहते हैं जो अभी साथ 70 बिलियन डॉलर का मार्केट है इंडिया का उसको 1.4 1.5 ट्रिलियन डॉलर तक ले जान इंडिया का वो और जरूर बढ़ेगा और गौर्मेंट भी यही चाहती है इसमें कैच यह है कि आगे आने वाला टाइम ही बताएगा कि क्या जो बायर्स और सेलर्स हैं है वी कैश ट्रांजेक्शन कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे क्या हमारे इंकम टैक्स डिपार्टम सच ट्रांजेक्शन कुछ ही लोगों को वो पकड़ पाते हैं इस तरीके के करप्शन वाले जो मामले होते हैं जो हाई प्रोफाइल केसे होते हैं उन पर ही शिकंजा कस पाते हैं बट क्या यह जो हर एक इंडिविज्वल हर एक सिटिजन अगर करने लगे तो पॉसिबल हो पाएगा उनको इन चीजों को कैच करना तो यह आगे आने वाला समय ही बताएगा आज इस पर अभी कमेंट नहीं किया जा सकता तो आशा करता हूं कि इस डेटील रिवी वीडियो से मैंने जो भी पॉइंट्स थे जो मिडिल क्लास को पसनल फिनेंस को लेकर के और रिल स्ट को लेकर के इंपक्ट करते हैं इस पर डिटेल में किया हो जो आगे आने वाला इलीट मेंबर सेशन है जो कि नेक्स्ट वीकेंड ही होगा मुष्ट प्रबबली सेटेड़े या संडे में मैं रखूंगा पॉल करूंगा कि कब कौन कितना फ्री है उसका मैंने फॉर्मेट भी भी बात करूंगा और कुछ रियल स्टेट वाली चीज़ें भी एजुकेशनल चीज़ें भी लेकर करके आऊंगा और इंट्रक्टिव वे में आप वहां पर में से कुश्टेंस और एंसर वगरा कर सकते हैं कि आपको क्या करना चाहिए कौन सा प्रजेक्ट कैसा है किस तरीक पर इन्होंने अडिशनल पैसा लगाया है तक्रिवन 1500 क्रोड के असपास तो वाइजयक है विशाका पतनम और जो वहां की कैपिटल है आंद्रा की अमरावती वहां के रेल स्टेट पर भी इसको बहुत बूस्ट मिलेगा मैंने ट्विटर पोस्ट के माध्यम से भी आप लो जो इलीट मेंबर स्टेशन है वो तो है ही राइट वहां पर तो मैं स्कृचल्स बगर बना करके पॉइंट तो पॉइंट आपको रिल स्टेट से लेटेड एजुकेशन देने का पूरा प्रयास कर रहा हूं तो मिलते हैं अगले वीडियो में अगर अभी तक आपने मेरा य एड्रेस करोंगा अगर छोटा एंसर हुआ तो मैं कमेंट बॉक्स में ही अपना डाल देता हूं अगर जरूरत हुई तो उसे एक सेपरेट वीडियो के माध्यम से भी एड्रेस करता हूं मैं इस यूट्यूब चैनल को काफे इंटरेक्टिव रखना चाहता हूं तो जिए जिए और आर वीडियो तो तु दिल दे बॉगणा।